हेलो दोस्तों, Honda ने कुछ हफ्ते पहले Honda SP 125 में न्यू कलर और न्यू ग्राफिक्स के साथ इस बाइक को लॉन्च किया है। बट मैं जिस एरिया में रहता हूँ यहाँ पे ये बाइक फिलहाल दुर्गापुर के साई Honda शोरूम में ही अवेलेबल है, जो नाचन रोड बेनाचट्टी में पड़ता है। फिलहाल किसी और शोरूम में ये बाइक अभी तक नहीं पहुँचा है। अगर आपको वीडियो देखने के बाद इस बाइक को लेने का मन करता है तो आप शोरूम विजिट कर सकते हैं। शोरूम का एड्रेस और फ़ोन नंबर आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। और अगर आपको इस बाइक पर कुछ परसेंट डिस्काउंट भी चाहिए तो आप मेरे चैनल का नाम मेंशन करेंगे तो आपको इस बाइक में कुछ परसेंट डिस्काउंट भी दे दिया जाएगा। तो चलिए देखते हैं क्या कुछ आपको न्यू SP 125 में चेंज देखने को मिलता है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आप लोगों को बता दूं कि इसमें सिर्फ ग्राफिक्स और न्यू कलर को ही ऐड किया गया है, बाकी जो चीज़ें हैं पहले की तरह ही सेम रखा गया है और भी इसमें कोई मैकेनिकली चेंज नहीं किया गया है। सिर्फ इसमें न्यू कलर और न्यू ग्राफिक्स ही आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। तो चलिए फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। फ्रंट में आपको ब्लैक कलर का वाइजर देखने को मिल जाएगा और वाइजर के ऊपर आपको Honda का स्टिकर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर ये 3D नहीं है, यहाँ पर आपको स्टिकर देखने को मिलता है। वहीं अगर आप हेडलाइट देखें तो आपको स्प्लिट LED headlight का सेटअप देखने को मिलता है। इंडिकेटर में आपको येलो कलर का बल्ब देखने को मिल जाता है। तो ये फ्रंट में आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। फ्रंट फेंडर में आपको ब्लू कलर देखने को मिल जाता है। वहीं इसके थोड़े से बैक साइड अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे ब्लैक कलर का यूज किया गया है। इस बाइक के फ्रंट में MRF का नाइलो ग्रिप जयपुर का ट्यूबलेस टायर दिया गया है। वहीं टायर साइज की बात करें तो 80 100/18 सेक्शन का आपको इसमें ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। फ्रंट का जो व्हील है, व्हील में यहाँ पे कोई भी स्टिकर का यूज नहीं किया गया है, बिल्कुल ये प्लेन सिंपल सा कलर रखा गया है जो कि ब्लैक कलर में आपको एलो व्हील देखने को मिल जाता है। अभी जो मेरे सामने ये ड्रम ब्रेक वाला बाइक है, इसमें डिस्क ब्रेक भी आता है। वहीं पेट्रोल टैंक की बात करें तो पेट्रोल टैंक पे आपको ब्लू कलर देखने को मिल जाता है और यहाँ जो Honda और Honda का लोगो जो दिया गया है ये आपको 3D में देखने को मिलता है। और यहाँ पे एक स्टिकर आपको देखने को मिलता है जो आपको व्हाइट और रेड कलर में देखने को मिलता है। और ये ऐसा ही आपको पीछे की तरफ अगर आप चलते हैं तो यहाँ भी आपको बड़े से ये स्टिकर देखने को मिल जाता है। साइड बॉक्स पे आपको व्हाइट कलर में SP 125 लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। तो स्टिकर की बात करें तो इसमें वाइट और रेड कलर का ही आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है और जो कि पूरे बॉडी पे आपको पेट्रोल टैंक के पूरे बॉडी पे आपको ब्लू कलर देखने को मिलता है और यहाँ पे साइड में थोड़ा सा आपको फाइबर का ब्लैक कलर में देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से इसका कुछ लुक निकल के सामने आ जाता है। वहीं थोड़ा डाउन साइड से अगर आप देखें तो यहाँ पे आपको सिंगर हॉर्न देखने को मिल जाता है और यहाँ जो साइड में अगर आप देखते हैं तो ये आपको फाइबर में दिया गया जो कि नेरो शेप में दिया गया है एक लुक के लिए, बस ये शो पीस के लिए, इसमें कोई भी वर्क टाइप का इसमें कुछ काम नहीं हुआ है। तो ये कुछ इस तरीके से साइड में इसका लुक निकल के सामने आता है और यहाँ भी आपको फाइबर का देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ है। और यहाँ पे अगर आप देखें तो इंजन आपको सेम वही चीज़ मिलता है जो पहले मिलता था, साथ ही इसमें किक भी मिलता है। और यहाँ पे जो इन्हेंस स्मार्ट पावर होता है वो चीज़ आपको यहाँ पे स्टिकर में लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। इंजन के पास भी आपको Honda लिखा हुआ देखने को मिल जाता है और इंजन जो है वो ब्लैक कलर में दिया गया है और इसका जो पावर और परफॉर्मेंस था वो बिल्कुल पहले की तरह ही सेम है। और फिर से मैं आप लोगों को बता दूं, इसमें सिर्फ न्यू कलर और ग्राफिक्स को ही ऐड किया गया है। और आपको सीट में कुछ इस तरह से देखने में लगेगा। सीट काउल के पास भी आपको ब्लू और रेड कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। साथ ही जो सीट काउल है वो ग्रे कलर में दिया गया है और ग्रे में ही आपको रेड और ब्लू का स्टिकर देखने को मिल जाता है। और सीट है बिल्कुल पहले की तरह ही सेम फ्लैट रखा गया है और बैक साइड से फ्रंट तक आपको कुछ इस तरीके से लुक निकल के इसका आता है। बैक साइड की बात करें तो यहाँ पे आपको टेल लैम्प देखने को मिलता है और इंडिकेटर जो है उसमें आपको येलो कलर का हेलोजन बल्ब देखने को मिल जाता है। यहाँ पे Honda का एक स्टिकर दिया गया, साथ में रिफ्लेक्टर भी आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको नंबर प्लेट के लिए जगह दी गई है। तो दोनों साइड के इंडिकेटर में आपको सेम ऐसे ही देखने को मिलेगा और इस साइड से भी आपको जो सीट का है वहाँ पे आपको दोनों जगह सेम स्टिकरिंग देखने को मिल जाता है। तो बैक साइड से कुछ सामने तक ऐसा ही देखने में लगता है। वहीं हैंडल बार की तरफ चले तो हैंडल बार की तरफ चले तो लेफ्ट साइड में आपको हाई बीम, लो बीम और पास करने का फंक्शन एक ही स्विच में देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको इंडिकेटर का टर्न इंडिकेटर करने के लिए भी एक स्विच दिया गया है और एक यहाँ पे आपको हॉर्न का भी देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल जाता है जो पहले आपको मिलता था। वहीं राइट साइड में अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे इंजन क्यूल स्विच और स्टार्ट और स्टॉप का बटन देखने को मिल जाता है। इस बाइक के दोनों साइड में आपको सेम स्टिकर और ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। इस साइड भी आपको Honda 3D में लिखा हुआ देखने को मिलता है। साइड बॉक्स पे SP 125 लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। फुट पैक्स, ये पिलियन का फुट पैक्स हो गया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं Honda का जो इंजन है यहाँ भी Honda लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। वहीं साइड से बैक साइड की तरफ अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे आपको रेड कलर में सस्पेंशन देखने को मिल जाता है, हाइड्रोलिक सस्पेंशन दिया गया है। यहाँ साड़ी गार्ड का हो गया और यहाँ से आप की लगा के इसके सीट को खोल सकते हैं। तो ये सारा कुछ आपको इस साइड देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों हम इसके मेन पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं कि इसका प्राइस कितना है न्यू कलर में ये आने के बाद। तो दोस्तों प्राइस वही सेम रखा गया है। इसमें दो वेरिएंट आते हैं, ड्रम ब्रेक वाला और डिस्क ब्रेक वाला। जो ड्रम ब्रेक का एक्स शोरूम प्राइस है दुर्गापुर का वो 78,007 रुपये है और जो डिस्क ब्रेक का वेरिएंट है उसका एक्स शोरूम प्राइस है दुर्गापुर का 82,302 रुपये। तो ये आपका एक्स शोरूम प्राइस होने वाला है इन दोनों वेरिएंट में। और दोस्तों ऐसे ही बाइक रिलेटेड वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाइक रिलेटेड न्यूज़ या अपडेट के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए राइड विथ बाइक।